दो दिन से नहीं चलेगी गौमती नगर एक्स्प्रेस छापड़ा थावे डेल खंड से होकर चलने वाली गौमती नगर एक्स्प्रेस ट्रेन का परिचालन 2 सितंबर से 2 दिनों के लिए रद कर दिया गया है रेल परसासन ने ट्रेन का परिचालन रद होने से संबंधित सुचना जारी कर दी है पुर्वत्तर रेलबे पारा नसी मंडल के जन संपर्क अधिकारी अस्तोक कुमार ने बताया कि छापडा कचहरी से गौमती नगर के लिए चलने वाली 1514 उप गौमती नगर एक्सप्रेस ट ट्रेन का परिचालन 3 दिसंबर और 4 दिसंबर को रद रहेगी उन्होंने बताया कि गौड़कपूर गोंडा रेलखंड के अगहर खलीलाबाद चुडबे रेलवे स्टेशन के बीच अर्टोमेटेकली सिगनल की कारिया चल रहा है कारिया में बाधा उत्पन ना हो सके इसलि आने वाली कई ट्रेनों का मार्ग परवर्तित किया गया है कुछ ट्रेनों का फेड़ा कम किया गया है छापड़ा थावे रेलखंड पर गोंमती नगर एक्स्प्रेस ट्रेन का पड़िचालन अस्थागित होने से यात्रियों की परसानी बढ़ सकती है नमस्कार आप देख दिहाती खबर निउज मैं आपके साथ अनीशा सीम। अधर उड़ा है